हेलो दोस्तों, KR Exam चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, यूपी बोर्ड की तरफ से आज की डेट में एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आई है क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के रिजल्ट के बारे में, जिसमें बताया गया है कि यूपी बोर्ड के दसवीं और बारहवीं के कॉपियों का मूल्यांकन जो है वो आज से शुरू होने वाला है। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं पूरा जानकारी को। और इससे पहले यदि अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे में जो रेड कलर का बटन दिख रहा है उसको दबा कर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। साइड में बेल आइकॉन की घंटी है उसको भी दबा दीजिए, ताकि आप लोगों का परीक्षा से संबंधित कोई भी जानकारी आता है दोस्तों तो सबसे पहले आपको हमारे चैनल द्वारा जानकारी मिलता है और सही जानकारी मिलता है। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साइड में बेल आइकॉन की घंटी है उसको भी दबा दीजिए, ताकि आप लोगों का रिजल्ट के बारे में कोई भी जानकारी आए तो सबसे पहले आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं पूरा नोटिस को। तो ये रहा दोस्तों वो अपडेट जो कि यूपी बोर्ड की तरफ से जारी किया गया है। यदि आपको विश्वास नहीं हो रहा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको ऑफिशियल लिंक मिल जाएगा, ठीक है। ये न्यूज़ का आपको ऑफिशियल लिंक मिल जाएगा, आप लोग खुद से जाके देख सकते हो, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या बताया गया दोस्तों। इसमें सबसे पहले आपको बता रहा कि यूपी बोर्ड मूल्यांकन आज से बजट के अभाव में जरूरी इंतजाम पर सवाल, ठीक है। देखिए यहाँ बोल रहा दोस्तों कि यूपी बोर्ड के दसवीं और बारहवीं की परीक्षा के कॉपियों का मूल्यांकन मंगलवार से शुरू होगा। आज है मंगलवार, ठीक है दोस्तों, आज से शुरू होने वाला है। उसके बाद बता रहा है यहाँ कि कोरोना के मद्देनजर सरकार ने केंद्रों पर सैनिटाइजर, लिक्विड साबुन, नेपकिन, उसके बाद मॉस्किटो, ठीक है, उसके बाद लिप्टेनेट आदि इंतजाम करने के लिए निर्देश दिए हैं। लेकिन यहाँ बता रहा लेकिन बजट के अभाव पर इस पर सवाल उठ रहे हैं, ठीक है, इस पर सवाल उठ रहे हैं। उसके बाद बता रहा है कि माध्यमिक शिक्षा विभाग तीन सौ परीक्षकों पर पैंतालीस सौ रुपये खर्च देता है, ठीक है दोस्तों, मतलब तीन सौ परीक्षकों पर जो है मात्र पैंतालीस सौ रुपये खर्च देता है। उसके बाद आगे बता रहा है यहाँ जिसमें स्टेशनरी, पानी, बोरा, सूतल, बिजली और कॉपी ढुलाई का भाड़ा शामिल रहता है, ठीक है। उसके बाद बता रहा है कि हर साल प्रत्येक मूल्यांकन केंद्रों के प्रधानाचार्य अपने लेब से अच्छी खासी रकम खर्च कर देते हैं, ठीक है, क्योंकि बोर्ड की तरफ से मिले रुपये कम पड़ जाते हैं। चलिए आगे देखते हैं। आगे बता रहा दोस्तों यहाँ कि मूल्यांकन शुरू होने से पहले मूल्यांकन शुरू होने से पहले सोमवार को डी I D E O नहीं D E C D I C बोल रहा, ठीक है, G I C G G I C K P inter college, उसके बाद इंटर आइग्रेशन जमुना, ठीक है। उसके बाद बता रहा क्रिश्चियन जेकन, ये सभी यहाँ पर बता रहा कि भारत स्काउट गाइड कॉलेज आदि केंद्रों में निगम टीम की सैनिटाइजेशन किया गया है, ठीक है। उसके बाद आगे बता रहा है यहाँ कि सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखते हुए शिक्षकों को बैठने की व्यवस्था की गई है और जीजीआईसी के एक कमरे में 12 से 13 टीचर बैठने का इंतजाम किया गया। ठीक है दोस्तों, मतलब एक कमरे में लगभग 12 से 13 टीचर बैठेंगे, उससे ज़्यादा एक कमरा में बैठने नहीं दिया जाएगा। ठीक है, उसके बाद आगे बोल रहा है कि इसी प्रकार अन्य केंद्रों में भी दो दो मीटर की दूरी में शिक्षकों को बैठने की व्यवस्था की की गई है। उसके बाद बता रहा कि प्रधानाचार्य के ने शिक्षकों को कहा है कि मास्क और ग्लव्स घर से पहन कर आए, मतलब मास्क और जो है हाथ में लगाने के लिए ग्लव्स ये सभी घर में घर से आप लोग पहन के आए, यहाँ नहीं मिलेगा। ठीक है, उसके बाद आगे बता रहा है यहाँ कि मूल्यांकन शुरू होने से पहले, ठीक है, यहाँ बता रहा है कि मूल्यांकन शुरू होने से पहले सोमवार को जी आई सी जी डी डी ए ये जितने भी मूल्यांकन केंद्र बता रहा है, यहाँ पर सारा मूल्यांकन केंद्रों का नाम दिया हुआ, आदि केंद्रों पर नगर निगम टीम की सैनिटाइजेशन किया गया और सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखते हुए शिक्षकों को बैठने की व्यवस्था किया गया। ठीक है, उसके बाद आगे बता रहा है कि जी जी आई सी के एक कमरे में 12 से 13 टीचर बैठने की इंतजाम है। इसी प्रकार अन्य केंद्रों में भी दो दो टीचर के बैठने की व्यवस्था किया गया है और प्रधानाचार्य ने जो जो है पहले ही बता दिया है कि ग्लव्स व्लव्स पहन के अपना घर से आए। ठीक है दोस्तों, तो ये था पूरा जानकारी, मैंने आपको पूरा डिटेल आपको बता दिया। ठीक है दोस्तों, यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नीचे में जो रेड कलर का बटन है उसको दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साइड में बेल आइकन की घंटी है उसको भी दबा दीजिए, ताकि आप लोगों का एग्जाम के रिजल्ट के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन मिले तो सबसे पहले आपको जानकारी मिल जाए। Thank you.